साथियो आज हम लोकसवा चुनाओं के संबंद में अनमानों के आधार पर इस्टेटिस्टिस के आधार पर पूरे देश भर का एक प्रोजेक्शन करने जा रहे हैं और ये बड़ा ही महत्पूर्ण विसेशन है चुकि आप सभी लोगों को इंतियार होगा कि 2019 का चुनाओं होने जा रहा है इसमें किसकी सरकार बन सकती है ऐसी आपको जरूरत महसूस हो रही होगी तो मैं आपको पता होगा कि इस्टेट वाइज अगर हम बिसेशन करेंगे तभी हमें ये नंबर प्राप्त हो सकते हैं चुकि ये पूरे देश का बिसेशन करना बड़ाई कथिन काम है हमारा देश बिविन जातियों, धर्मों, संस्कृतियों, भासाओं में बटा हुआ है सबसे पहले आपने देखा होगा कि हाँ एक बार और मैं बताना चाहता था एक बात कि अलग अलग जो इस्टेट हैं उसमें संस्कृतियां, भासाओं, संप्रदाय, जातियां ये सब चीज़ें तो हैं इसके साथ साथ इस समय पूरे देश भर में कोई ऐसी एक राजनितिक पार्टी नहीं है जिसका पूरे देश में एक सा प्रभाव हो इसलिए हमारे देश में जो राश्टी पार्टियां बनी हुई है उसमें खास तोर से राश्टी पार्टियों में पहले नंबर पर जो इस समय बोट के आधार पर पर पार्टी है वो भारती जनता पार्टी आती है दूसरे नमबर पर बोट के आधार पर जो राश्टी पार्टी है वो भारती राश्टी कांग्रेश आती है तीसरे नमबर पर जो राश्टी पार्टी में बहुजन समाज पार्टी आती है और इसी तरह से चौथे नंबर पर CPIM और दो ऐसी पार्टियां है जिनका बहुत कमादार है NCP और इस तरह से छे पार्टियां हमारे देश में राष्टी पार्टियां है तो इसमें जो बजूद वाली पार्टियां जो से कह सकते हैं वो तीनी पार्टियां है भारती राष्टी कांग्रेस भारती जनता पार्टी और बहुजन समझ पार्टी इनका जनाधार जो आप देखेंगे तो पूरे देश में इनका आधार बोट है लेकिन एफेक्टिवनेस जो है किसी स्टेट में किसी पार्टी की है किसी स्टेट में किसी पार्टी की है और बहुत सारी स्टेट ऐसी है जिसमें छेत्री पार्टीयों की ज्यादा बजूद है तो इसलिए सबसे पहले हम आंधरा प्रदेश में चलते हैं आंधरा प्रदेश म है जो भारती राश्टी कांग्रेस के लीडर्सिप में है और तीसरा जो स्वतंत्र गठमंदन है जो अलग-अलग स्टेट में उनका गठमंदन है और उसका पूरे देश भर में जो लीडर्सिप है वो इलेक्शन के बाद में डिशाइड होगी तो इस तरह से इनको आप देख पा रही है और यूपीए के लिए वहाँ पर कोई सीट नहीं मिल पा रही है लेकिन आप देखेंगे जो गठमंदन है छोटा गठमंदन जो अधर का जैसे जगन्मोहन रेडी की कॉंग्रेस है चंदबावु नाइडू की टीडीपी है यह 24 और 25 सीट लेकर के आ रहे हैं अधर्स के लिए एकएक सीट मिल लॉँ है असम में 14 सीट हैं 14 में से 2 अनडिये के लिए और 2 से लेकर 8 तक यूपीये के लिए और 3 से लेकर 10 तक अधर्स के लिए मिल लॉई हैं बिहार में 40 सीटे हैं, 40 में से 5 से लेकर के 8 तक NDA के गठबंदन को हैं और 2 से लेकर 8 तक UPA के गठबंदन को और 3 से 10 तक अधर्स के लिए मिल सकती हैं बिहार में 40 सीटे हैं और यहां पर खासतोर से 2 गठबंदन प्रभावी हैं एक में जो RJD है जो लारू परसाद जी की पार्टी के नाम से जाने जाती है दूसरी नितिश कुमार की पार्टी है और भारती राश्टी कॉंग्रेस जन्तादल के साथ में है और नितिश कुमार जी की जो युनाइटेट जन्तादल है उसके साथ में आपका जो गठबंदन है वो BJP के साथ में है तो इस तरह से आप देखेंगे दो ही गठबंदन प्रभावी हैं खासतोर से जिसमें NDA को इस बार 5 से लेके 8 तक सीटें मिल सकती है और जन्तादल वाले गठबंदन को 32 से ले ग्यारे में से NDA को 0 से 1 सीट मिलती हुई दीख रही है और UPA के लिए आपका 9 से लेके 10 सीटें मिलती दीख रही है और अदर्स के लिए भी 0 से लेके 2 सीटें मिलती दीख रही है गवा में 2 सीटें हैं दो में से 1 सीट जो है आपको NDA को मिल सकती है और 1 सीट जो है अदर्स क यह बहुत ही important state है चोंकि यह भाजपा का मेन गड़ रहा है और नरेंद भाई मोदी जो बरतमान प्रधान मंत्री हैं वो भी इसी state से ही आते हैं तो इसमें 26 सीटों में से इस बार भाजपा को गाटा दीख रहा है 12 से 13 सीट हैं यहां पर मिलती दीख रही हैं और इसके लिए UPA के लिए आपका लगभग 13 से 10 सीट हैं मिल लहीं है इसको और अधर्स के लिए भी एक से चार सीट मिल सकती हैं हर्याना में आप देखेंगे तो यह 10 सीट हैं हर्याना में चोटा इस्टेट है और इसमें बड़ा रस्टा कसी चल लगए गठवंदन हो रहे हैं कभी तूट रहे हैं तो इसमें एक मोर्चा जो है कॉंग्रेस का है दूसरा मोर्चा भाजपा का है तीसरा मोर्चा जो चोटाला के दुस्यन चोटाला और आप पार्टी का बना है और इसमें बीएस्पी भी यहां पर लड़ रही है तो यह बड़ा ही कुरिशल स्टेट है दस सीटों में सक किसकी कितने खाते में जाएंगी इसको अगर हम नजर डालें तो तीन से लेके पांच सीटे तक अनड़ एक गठबंदन को मिल सकती है और तीन से पांच के बीच में ही यू पिए के बीच में रहेंगी और चार से पांस तक अदरस में भी जा सकती हैं तीनों जगे यहां पर बटने की संभावन दिख लिए हिमाचर प्रदेश चोटा स्टेट है चार इसमें MP की सीटें हैं इसमें से भाजपा को दो से तीन सीटें मिलती हुई दीख रही हैं और एक से तीन तक दूसरे गटवंदन या अधर्स को भी जा सकती हैं इसी तरह से आप देखेंगे जम्मू एंड करस्मीर में छे सीटें हैं चह में से एक भाजपा के गटवंदन इखाते में जा सकती है और वागी पांच जो अधर्स में जा सकती है जखरध कंड में आप देखेंगे तो जखरध कंड में 14 सीटें हैं तो यहां पर भार वी असर रहता है तो इस पी जा सकती हैं, जिसमें त्राइबल पांटी सीटें हैं। जंता दलbereich अगरे एक तुसेलियर को डिते लड़ा नंहीर करना सीटें नटेश में घटमंदने के नियुक्त włosimoo को मिल सकती हैं और आठ और नो के बीच में ही कौंग्रियस गठ बंदन को अधर्स के अधर्स में भी जानते हैं आप इसमें उनकी देव गोड़ा की जो पार्टी है जंतादल सेकूलर जंतादल उसके लिए भी और यहां पर वैसी हैं उनकी भी पार्टी है तो इसमें अधर्स यहां से आप सुना होगा कि राहूल गांदी भी यहां से जो बाहती राष्टी कांग्रेस के अध्यक्स हैं लड़ रहे हैं और यहां पर बीजेपी का कोई बहुत बड़ा जनाधार नहीं है लेकिन फिर भी यहां पर एक सीट बीजेपी गठवंदन को जाती ही लग रही है औ और पांस से आठ तक यूपिय गठवंदन को लग रही है और यहां CPI, CPI, M इनका भी काफी बड़ा जनाधार है तो अधर्स में भी 11 से पंदर सीटे तक जाती ही दीख रही हैं मद्र प्रिदेश में आप देख रहेंगे तो यहां पर 39 सीटे हैं उन्तीस सीटों में से 9 से 14 सीटे जो है भाजपा गठवंदन के खाते में दीख रही हैं और 9 से 14 तक यह यूपिय के खाते में दीख रही हैं और 11 के बीच में अधर्स के वह भी जाती ही दीख रही है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंट इस खबरें पहुंच सकें आपके सबसे पहले